हेलो फ्रेंड, Triple A में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम Jade Plant को एक bonsai में कैसे कन्वर्ट करें, इसी टॉपिक पे बात करेंगे। जेड एक पेरिनियल प्लांट है। इसके छोटे-छोटे लिप्स और फ्लेक्सिबल स्टेम होने की वजह से हम इस प्लांट से बहुत आसानी से bonsai बना लेते हैं। इस प्लांट में समर सीजन और रेनी सीजन में बहुत तेज़ी से ग्रोथ होती है। वहीं विंटर सीजन में ग्रोथ स्लो हो जाती है या फिर बहुत ज़्यादा जब ठंड होने लगती है उस समय इसकी ग्रोथ रुक भी जाती है। समर सीजन और रेनी सीजन में ही अगर हमें अपने प्लांट की प्रूनिंग करनी है तो प्रूनिंग करनी चाहिए, या प्लांट को कोई शेप देना है तो हम शेप दे सकते हैं, क्योंकि इन दिनों इस प्लांट में बहुत तेज़ी से ग्रोथ होती है और प्रूनिंग के बाद नए-नए ब्रांचेज आते हैं, नए-नए लिप्स आते हैं। मेरे पास यहाँ एक Jade Plant है जिसको मैं bonsai में कन्वर्ट कर रही हूँ। इस प्लांट को मैं एक छोटे से डेढ़ इंच के पॉट में लगाई हूँ और ये प्लांट कुछ कुछ bonsai ट्री की तरह दिख रहा है। अगर आपके पास भी Jade Plant है और आप चाहते हैं कि उसका एक bonsai बनाएं तो सबसे पहले आप उसके मेन स्टेम को, जिसे ट्रंक बनाना होता है, उसे आप देखें। अगर नीचे की तरफ झुकी हुई हैं तो कुछ आप इस तरह का bonsai बना सकते हैं। वहीं अगर मेन स्टेम ऊपर की तरफ जाके दो तीन ब्रांचेज निकाली हुई हैं तो कुछ इस तरह का आप bonsai बना सकते हैं। तो मेन स्टेम को देखते हुए ही हमें डिसाइड करना होता है कि हमें अपने bonsai ट्री को क्या शेप देना है। अगर ब्रांचेज सॉफ्ट हैं तो आप उसे वायरिंग करके भी एक शेप दे सकते हैं। तो चलिए मैं अभी अपने इस प्लांट में कुछ प्रूनिंग करूंगी, कुछ ब्रांचेज हटाऊंगी, जिससे आपको कुछ आइडिया मिल जाएगा कि हमें अपने bonsai प्लांट को कैसे प्रिपेयर करना है। मेरे इस प्लांट में ट्रंक के पास से भी कुछ ब्रांचेज निकली हैं। यहाँ आप देखिए छोटे-छोटे, मैं इनकी कटिंग कर दे रही हूँ। अगर इन ब्रांचेज में फास्ट ग्रोथ होने लगेगी तो ट्रंक का शेप नहीं दिखेगा और ये प्लांट पूरा का पूरा ख़राब हो जाएगा। तो मैं यहाँ से इसकी कटिंग कर दे रही हूँ। यहाँ भी एक है। इन छोटे-छोटे सभी ब्रांचेज को मैं हटा ले रही हूँ। और यहाँ पर आप एक बड़ी ब्रांच देख रहे हैं। जब ये प्लांट काफ़ी छोटा था तो ये मुझे लग रहा था कि bonsai लुक देने में हेल्प करेगा, लेकिन जैसे जैसे ब्रांचेज ज़्यादा हो रही हैं तो ये इस ट्रंक को थोड़ा छोटा दिखा रहा है, तो मैं इसकी भी यहाँ से कटिंग कर दे रही हूँ। इसकी कटिंग करने से अभी ट्रंक का जो लेंथ है वो थोड़ा अच्छा दिखने लगा है। अब चलते हैं हम ऊपर के ब्रांचेज में, देखते हैं कहाँ-कहाँ से हमें कटिंग करनी होगी। तो इस ब्रांच में देखिए ये मेन ब्रांच से होते हुए आया है और इसमें बहुत तेज़ी से ग्रोथ हो रही है, तो मैं इसे भी कट कर दे रही हूँ। अब मेरा ये प्लांट एक bonsai शेप देने के लिए तैयार है। अब मुझे इन छोटी-छोटी ब्रांचेज जो ऊपर हैं इनकी प्रूनिंग करनी होगी। जो ब्रांचेज थोड़ी लंबी हैं उनकी मैं यहाँ से प्रूनिंग कर दे रही हूँ। जैसे ये आप देखिए बाहर की ओर जा रही हैं तो मैं यहाँ से कट कर दे रही हूँ। इसे भी मैं यहाँ से कट कर दे रही हूँ।
और ये ब्रांचेज जो छोटी-छोटी सी हैं, इनकी मैं ऊपर से चार लिप्स हटा दूंगी। ऐसा करने से इसमें बहुत सारी ब्रांचेज निकल के आती हैं और प्लांट एक परफेक्ट कैनोपी बना लेता है। जेड प्लांट के छोटे से छोटे कटिंग को भी आप प्रोपोगेट कर सकते हैं। इस प्लांट को हम किसी भी सीजन में प्रोपोगेट कर सकते हैं। जेड प्लांट के केयर पर मेरा एक वीडियो है जिसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगी, अगर आप देखना चाहें तो वहां से देख सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर भी करें और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you.